हे भगवान कृष्ण, हे जगत पिता, हे परमात्मा, आपकी इस वीडियो को जो भी लाइक करें उस इंसान की जीवन की हर परेशानी को खत्म कर देना, उस व्यक्ति के जीवन में उसको करोड़पति बना देना। दोस्तों वीडियो लाइक जरूर करें। 26 अगस्त सन 24 जन्माष्टमी तिथि के दिन बस कर लेना। तुलसी के जड़ की मिट्टी का प्राचीन काल के समय का महा उपाय जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी। आपको मुक्ति भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा। आपका घर एक ही दिन के उपाय से आपकी हर मनोकामना होगी पूरी, बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों अगर आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, संतान की कमी की वजह से आप बहुत परेशान हैं, आपका व्यापार चौपट हो गया है, आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा गृह क्लेश होता है, आप बहुत बीमार पड़े रहते हैं, आपने कोई ऐसा कर्ज लिया हुआ है जिस कर्ज के बोझ में आप लोग दबते हुए चले जा रहे हैं और आपको कोई भी रास्ता नजर नहीं आ रहा है, तो बस आज के इस वीडियो को बिना भगाए लास्ट तक अंत तक देख लीजिए और आप ज्योतिष शास्त्र तंत्र शास्त्र के अनुसार आने वाली इस जन्माष्टमी तिथि के दिन चुपचाप तुलसी के जड़ की मिट्टी का सटीक असरदार और चमत्कारी उपाय आप जरूर करें और आप खुद देखेंगे कि जन्माष्टमी के दिन इस उपाय को करने के बाद कुछ ही दिनों के अंदर आपकी जो भी परेशानी होगी उसका निवारण अपने आप भगवान श्री कृष्ण जी के आशीर्वाद से हो जाएगा। दोस्तों 244 वर्षों बाद 26 अगस्त को जिस दिन जन्माष्टमी का दिन है, इस दिन बहुत ही दुर्लभ और शुभ योग बनने जा रहा है, क्योंकि इस जन्माष्टमी तिथि के साथ राजयोग, ग्रह योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, धन योग, महालक्ष्मी योग जैसे शुभ योगों का निर्माण हो रहा है। और इस दिन भगवान श्री कृष्णा बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होंगे और इस दिन आप जो भी सच्चे दिल सच्ची श्रद्धा से भगवान श्री कृष्ण से मांगेंगे आपकी वह मनोकामना जरूर पूरी होगी। और अगर आप इस जन्माष्टमी तिथि के दिन तुलसी के जड़ की मिट्टी का उपाय सही मुहूर्त पर विधि विधान से कर लेंगे तो दोस्तों 100% आपको भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद वरदान मिलेगा और आपकी जो भी मनोकामना होगी वह एक ही दिन के उपाय से पूरी हो जाएगी। इस उपाय को करने के बाद यकीन मानिए दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण जी के आशीर्वाद से आप धनवान हो जाएंगे, मालामाल हो जाएंगे, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। और दोस्तों यह बात हर व्यक्ति जानता है कि अगर भगवान श्री कृष्ण जी किसी भी व्यक्ति को अपना आशीर्वाद दे दें फिर उस व्यक्ति के जीवन में उसको सिर्फ सफलता मिलती है। इस जन्माष्टमी तिथि के दिन चाहे आप व्रत रखें चाहे आप व्रत ना रखें, लेकिन अगर इस उपाय को आप सही मुहूर्त पर ज्योतिष शास्त्र तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं तो दोस्तों मानकर चलिए आपको भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद और वरदान अवश्य ही मिलेगा। इस उपाय को कई करोड़पति व्यक्ति लोग हर जन्माष्टमी तिथि के दिन जरूर करते हैं। और दोस्तों 26 अगस्त को पड़ने वाली जन्माष्टमी तिथि का शुभ समय बहुत लंबे वर्षों बाद आया है, यानी कि इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया खाली जा ही नहीं सकती। दोस्तों, हमारे वेद पुराणों में लिखा हुआ है कि जो भी व्यक्ति जन्माष्टमी तिथि के दिन निर्जला व्रत रखता है उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है, उसके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाते हैं। दूसरी तरफ वेद पुराणों में वर्णित है कि अगर कोई व्यक्ति जन्माष्टमी तिथि के दिन सिर्फ सामान्य सा व्रत रख ले और भगवान श्री कृष्ण से अपने दुख परेशानी कष्ट के निवारण के लिए प्रार्थना कर ले तो भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद से उस व्यक्ति के जीवन के हर परेशानी अपने आप खत्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों, आज का समय एक ऐसा समय है जब लोगों के पास व्रत रखने का समय नहीं है, जब लोग पूरे दिन विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं। और अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो चाहते हैं कि उनको एक ही दिन के उपाय से भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद मिल जाए और आप चाहते हैं कि आपको व्रत भी न रखना पड़े और आपकी पूजा भी संपन्न हो जाए, तो बस आप लोग इस जन्माष्टमी तिथि के दिन तुलसी की मिट्टी का उपाय विधि विधान से ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लीजिए। अब आप सोच रहे होंगे कि तुलसी की मिट्टी का उपाय करके आपको भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है और एक ही दिन के पास आपकी मनोकामना कैसे पूरी हो सकती है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो तुलसी का पौधा होता है यह हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही पूजनीय पौधा माना जाता है। शास्त्रों में वर्णित है कि तुलसी पौधे के प्रत्येक पत्ते में भगवान श्री कृष्ण जी का वास होता है। तुलसी का जो पौधा होता है यह माता लक्ष्मी जी का स्वरूप होता है। तुलसी पौधे की जो जड़ होती है उसमें समस्त स्वर्ग का वास होता है। तुलसी पौधे की जड़ की जो मिट्टी होती है इसमें कई देवी देवता वास करते हैं और जन्माष्टमी तिथि के दिन खुद भगवान श्री कृष्ण जी तुलसी के पौधे में वास करने आते हैं। और इस दिन जो भी व्यक्ति विधि विधान से तुलसी पौधे की मिट्टी के जड़ का उपाय करता है उसको भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद जरूर मिलता है। इसीलिए दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अगर आप भगवान श्री कृष्ण जी के सच्चे भक्त हैं और आप चाहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय श्री कृष्णा राधे राधे, और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस जन्माष्टमी तिथि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, आपके जीवन में आप जहां जाएं वहां पर आपको कामयाबी प्राप्त हो, तो बस आपको यह करना है कि इस जन्माष्टमी तिथि की सुबह आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपको अपनी लंबाई के बराबर एक पीला मौली धागा लेना है, क्योंकि पीला रंग भगवान श्री कृष्ण को बहुत प्रिय है। भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा में जब भी पीले रंग का इस्तेमाल किया जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है।
अभी इस पीले मौली धागे को आपको ले जाना है और आपके घर का जो भी तुलसी का पौधा है उसकी मिट्टी में ले जाकर के गाड़ देना है। पीले मौली धागे को tulsi ki mitti में गाड़ने के बाद आपको 11 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना है। सोमवार को जन्माष्टमी तिथि का दिन है, जिस दिन आपको यह उपाय करना है, और मंगलवार तिथि के दिन आपको सुबह के वक्त अच्छी तरीके से नहाना है। पीले मौली धागे को उठाना है और पीले कपड़े में रखकर पीले कपड़े की पोटली बना लेनी है और इस पोटली को आपको अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय अगर आप इस जन्माष्टमी तिथि के दिन कर लेंगे तो यह पीला मौली धागा भगवान श्री कृष्ण का आपके लिए आशीर्वाद बन जाएगा, जिसके बाद आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी और आने वाले समय में आपको कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। दोस्तों, मान लीजिए आप छोटे-छोटे काम करते हैं, उसमें बड़ी दिक्कत आती है। आप किसी भी कार्य को शुरू करते हैं, उस कार्य में अपने आप समस्या आना शुरू हो जाती है। लंबे समय से आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा है, तो समझ जाइए दोस्तों, आपके ऊपर कोई दोष है। और दोस्तों, एक बात को समझ लीजिए, अगर भगवान श्री कृष्ण किसी भी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दें तो उस व्यक्ति का दोष अपने आप खत्म हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपको आपके दोषों से मुक्ति मिल जाए तो बस एक काम कीजिएगा कि जन्माष्टमी तिथि की सुबह नहाने से पहले आपको अपने घर के तुलसी के पौधे की मिट्टी थोड़ी सी ले लेनी है और इस मिट्टी को उस बाल्टी में डाल देना है जिस बाल्टी का इस्तेमाल करते हुए आप नहाते हैं। उसके बाद इसी पानी से आपको नहा लेना है। सिर्फ इतना उपाय आपको इस जन्माष्टमी तिथि के दिन करना है और इतना उपाय करने के बाद आप खुद देखेंगे कि भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद से आपके दोषों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि जन्माष्टमी तिथि के दिन भगवान श्री कृष्ण जी तुलसी के पौधे में वास करने आते हैं और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कोई भी व्यक्ति अगर तुलसी पौधे की मिट्टी को अपने नहाने वाली बाल्टी में डालकर उस पानी से नहा लेता है तो उस व्यक्ति को उसके दोषों से मुक्ति मिल जाती है। उस व्यक्ति की परेशानियां अपने आप धीरे-धीरे खत्म होने लग जाती हैं। इस उपाय के बारे में हमने आपको ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बताया है। दोस्तों, पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चलना बंद हो गया है। पहले आपके व्यापार में धन आ रहा था, अब आपके व्यापार में धन आना बंद हो गया है। आपका कारोबार पूरी तरह से ठप पड़ गया तो समझ जाइए आपका व्यापार को किसी की नजर लग गई है। और दोस्तों, नजर इतनी खतरनाक चीज होती है जो हरे पेड़ को भी सुखा देती है। तो बस आपको यह करना है कि इस जन्माष्टमी तिथि के दिन आपको सुबह के वक्त अच्छी तरीके से नहाना है। एक लोटा जल लेना है। आपके घर के पास जो भी तुलसी का पौधा है उसको एक लोटा जल अर्पित करना है। एक पीले कपड़े में आपको तुलसी पौधे की मिट्टी की जड़ को रख लेना है। इस कपड़े की पोटली बना लेनी है। इस पोटली को ले जाना है और अपने व्यापार स्थान की जगह पर रख देना है जहां से आप अपने पैसे का लेन देन करते हैं।
सिर्फ इतना उपाय आप कर लीजिए और आपके व्यापार को जो भी नजर लगी होगी वह यह तुलसी पौधे की मिट्टी सोख लेगी। आप खुद देखेंगे कि इस उपाय को करने के बाद आपके व्यापार में धन की वृद्धि होगी, आपका व्यापार वापस से चलने लग जाएगा। क्योंकि दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद आपको साक्षात भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, मान लीजिए आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता है, आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, आपके घर की बरकत और उन्नति पूरी तरह से रुक चुकी है, तो समझ जाइए दोस्तों, आपके घर पर किसी ने कुछ करवा दिया है। तो बस आपको यह करना है कि इस जन्माष्टमी तिथि के दिन आपको सुबह के वक्त अच्छी तरीके से नहा लेना है। एक लोटा जल अपने घर के तुलसी के पौधे को देना है। एक लाल कपड़े में तुलसी पौधे की मिट्टी को रख लेना है। इस कपड़े की पोटली बनाकर आपको घर के मुख्य द्वार के आसपास कहीं भी रख देना। सिर्फ इतना उपाय अगर आप इस जन्माष्टमी तिथि के दिन कर लेंगे तो आपके घर पर जो भी नकारात्मक शक्ति होगी उसका नाश हो जाएगा। इस उपाय को करने के बाद भगवान श्री कृष्ण की कृपा से आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। और दोस्तों, जिस घर में भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर की बरकत होती है, उस घर की उन्नति होती है। इस उपाय को करने के बाद भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा हमेशा आपके घर पर बनी रहेगी। आपके घर में मिठास आएगी, आपके घर के लोग एक दूसरे के साथ मिलकर रहेंगे। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप भगवान श्री कृष्ण के सच्चे भक्त हैं तो तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय श्री कृष्णा।